देश भर में आज ईद बड़े धूमधाम से मनाई जा रही है और लखनव से एक ऐसी तस्वीर आई जो काफी दिल्चस्फ और सांदार संदेश दे रही है दरसल लखनव के एस बाग में ईदगाह कमेटी द्वारा ईद के मौके पर एक कारिकरम आयोजित किया गया था जिसमें उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मानली श्री अखिलेश यादोजी ने भी सिरकत की और इसी मौके पर उत्तर प्रदेश के पूर्व डिप्टी सीम दिनेश सर्मा और सपा के राष्टी अध्यक्ष्री अखिलेश यादोजी एक साथ दिखाई दिये दोनों नेता ने मंच पर ही एक समय एक ही साथ दिखे और कारिकरम में दोनों ने एक दूसरे के साथ गुफ्तगू करते हुए भी नजर आए इस कारिकरम में उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीयम ब्रिजेस पाठक भी पहुँचे और मंच मानिश्री अखिलेश यादो जी के साथ साजा किया इस दोरान सभी नेताओं ने प्रेम और भाई चारे के साथ रहने का संदेश दिया हाला कि अखिलेश यादो जी ने कारिकरम के बाद मीडिया से बाक्चीत की इस दोरान उन्होंने बीजेपी पर मिसाना साथते हुए कहा कि दंगान नहीं होना चाहिए दंगो से कुछ लोगों को लाब होता है लेकिन इस से प्रदेश और देश का बड़ा नुक्सान होता है